सफ़ेद सी दिखने वाली ये पाँच रुपए की चीज़ जो कि एरिका पाम को बहुत ही पसंद है और एरिका पाम में ये डाल देने के बाद एरिका पाम जंगल से भी अच्छा घना और बुशी हो जाता है।
एरिका पाम हरियाली के साथ साथ ऑक्सीजन प्रचुर मात्रा में रिलीज़ करता है ये पौधा, जो कि हम सभी के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। और मोस्ट ऑफ़ द गार्डनर इसके शौकीन है। एरिका पाम आपको हर जगह मिल जाएगा, चाहे आप प्लेटफॉर्म एयर एयरपोर्ट पे जाएँ या किसी मॉल में जाएँ, हर जगह एरिका पाम आपको देखने को मिलता है। तो हम सभी को शौक है एरिका पाम लगाने का, पर इसके साथ कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं जो कि हम पौधे को काफ़ी ग्रीन और अच्छा लेके आते हैं नर्सरी से, और हमारे यहाँ आने के कुछ दिन बाद ये इसकी पत्तियाँ इस प्रकार से देखिए ड्राई होने लग जाती हैं या पौधा धीरे धीरे सड़ने या गलने लग जाता है, सूखने लग जाता है, अच्छे से ग्रोथ नहीं ले पाता है। इसके पीछे क्या रीजन है और पौधे को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रीन और घना कैसे बनाएँ, इसके लिए मैं आपको एक सिंपल सी चीज़ बताऊँगा जिसको आप डालेंगे पौधे में और आपका 10 से 15 दिन में आपको उसका रिज़ल्ट देखने को मिल जाएगा। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, कोई पार्ट स्किप मत कीजिएगा, हम सारी जानकारी आपको वन बाय वन देंगे। दोस्तों सबसे पहली जो चीज होती है एरिका पाम जब हम लेके आते हैं तो उसे हम तुरंत ले आके अपने यहाँ गमले में शिफ्ट कर देते हैं। हम मिट्टी का ख्याल नहीं रखते कि कैसी मिट्टी चाहिए, जो भी मिट्टी है उसी में शिफ्ट कर देते हैं। तो आपको मैं बताऊँ कि एरिका पाम जो है वो बहुत ही, इसकी जो मिट्टी होती है बिल्कुल भी पानी को होल्ड नहीं होनी चाहिए इसमें। अगर पानी होल्ड होगा तो पौधा ड्राई होने लग जाएगा। फंगस की समस्या इसकी जड़ों में बहुत ही कॉमन होती है। तो उसके लिए जो हमें मिट्टी तैयार करनी है, मिट्टी ऐसी हो जिसमें फंगस पानी रुके ना, पानी रुकने की वजह से रूट रॉट या फंगस होता है, पानी रुके नहीं, ड्रेनेज सिस्टम काफी अच्छा होना चाहिए। तो मिट्टी में हम आपको बता दें कि पाँच भाग अगर आप इसका मिट्टी लेते हैं तो उसमें आपको कम से कम दो भाग आप चाहें तो परलाइट मिला लें या फिर राइस हस्क, अगर मिट्टी आपकी चिकनी है तो राइस हस्क मिला लें। अगर कोई भी चीज आपको इसमें नहीं मिल रही है सैंड मिला सकते हैं। लास्ट में अगर कोई ऑप्शन नहीं है तो आप कोकोपीट मिला सकते हैं, लेकिन कोकोपीट को अच्छे से साफ करने के बाद, क्योंकि उससे फंगस पैदा होता है कभी-कभी। तो इसके बाद इसमें आपको नीम खल जरूर मिलाना है क्योंकि वो फंगस से प्रिवेंट करता है। अगर नीम खल नहीं है तो आप इसमें फंगिसाइड ट्राइकोडर्मा या साफ का यूज कर सकते हैं, जिससे कि मिट्टी में फंगस ना आए। और उसके साथ आप कंपोस्ट, काउडंग कंपोस्ट हो, वर्मी कंपोस्ट हो या किचन वेस्ट से बना कंपोस्ट हो, कोई भी आप उसको पाँच भाग मिट्टी के साथ कम से कम दो भाग कंपोस्ट का यूज जरूर करें, जिससे कि पौधा काफी अच्छे से ग्रोथ ले सके। अब जो दूसरी बात आती है दोस्तों इसकी प्लेसिंग की, कहाँ रखनी है, इसके बारे में बहुत ही कंफ्यूजन है। कुछ लोगों ने यूट्यूब पे तरह तरह के वीडियो पढ़े हैं जिसमें लोग बताते हैं कि इसको धूप में भी रखा जा सकता है या फिर इंडोर, फुल्ली इंडोर प्लांट है। दोस्तों ऐसा है, एरिका पाम को आप ऐसी जगह पे रखें जहां फुल डे ब्राइट लाइट आती हो, डायरेक्ट सनलाइट में नहीं आना चाहिए पौधा। डायरेक्ट सनलाइट में आने के कारण से पौधे की मैं दशा दिखाऊं आपको, जो इसकी पत्तियां मैं टेरेस पे रखा हुआ है मैंने, और जो पत्तियां डायरेक्ट सनलाइट में आती हैं वो इस तरह से सनबर्न हो जाती हैं। दो प्रकार से इसकी पत्तियां सनबर्न होती हैं, ड्राई होती हैं। पहला, जो पौधा बड़ा होता है तो नीचे की जो पत्तियां होती हैं उन्हें पौधा खुद ड्राई करता है, वो ड्राई होती हैं। दूसरा, जो डायरेक्ट सनलाइट में आती है, तेज धूप में, वहाँ से भी इसमें पत्तियाँ ड्राई हो जाती हैं। तो इसको हमें ऐसी जगह पे रखना है जहाँ ब्राइट लाइट आती हो, हवा अच्छे से पास होती हो, पर डायरेक्ट सनलाइट इसके ऊपर ना पड़े। अगर हम इसे ऐसी जगह रखेंगे जहाँ डार्क हो, लाइट ना आती हो, जो प्रॉपर लाइट है ना मिले इसे, तो पौधा वहाँ भी सूखने लगता है, सड़ने गलने लगता है। तो इसको प्लेसिंग इसकी ऐसी जगह रखें जहाँ डायरेक्ट सनलाइट ना आए, पर ब्राइट लाइट में ये पौधा रहे और हवा अच्छे से पास होती रहे, जिससे इसमें एरेशन होता रहेगा और मिट्टी में जो हम वाटरिंग करेंगे तो वो एयर की वजह से मिट्टी सूखती रहेगी और रूट्स इसके हेल्दी रहेंगे। अब दोस्तों तीसरी टॉपिक पे आते हैं वाटरिंग की। जो इसमें मेजर प्रॉब्लम होती है कि हम जैसे नॉर्मल पौधों को डेली वाटरिंग करते हैं, इसको भी करते हैं, पर इसमें डेली वाटरिंग की आवश्यकता नहीं होती। इसमें वाटरिंग आपको देखिए तभी करना है जब मिट्टी आपको पूरी तरह से ऊपर से ड्राई दिखाई दे। अगर मिट्टी में नमी है तो आपको वाटरिंग नहीं करना है। वाटरिंग ज्यादा होने की वजह से पौधे की रूट्स गलने लगती हैं, उसमें फंगस आने लगता है और फिर ये पौधा वहाँ से खराब होना शुरू कर देता है। तो वाटरिंग आपको देखिए जब आपको मिट्टी इस प्रकार से दिखाई दे, ये देखिए दूसरा पौधा हमारा, इसमें मिट्टी बिल्कुल भी ड्राई अच्छे से हो चुकी है, तभी आपको इसमें वाटरिंग करनी है। और देखिए मिट्टी ड्राई होगी, पौधा पूरी तरह से हेल्दी है। तो ये वाटरिंग का सबसे अच्छा तरीका है कि आप देख लें मिट्टी अच्छे से ड्राई हो ऊपर से, तभी आप इसमें वाटरिंग करें। और areca palm की जो एक सबसे खूबसूरत चीज है दोस्तों, आप एक पौधा लगाएँगे उससे आप हजारों पौधे नए तैयार कर सकते हैं। आप इसमें देख सकते हैं नए नए पफ्स बन रहे हैं। ये देखिए ये छोटा सा पफ्स इधर बन रहा है और इधर भी। तो एक पौधे से आप हजारों पौधे तैयार कर सकते हैं अगर आप इसको समय से निकाल के अलग गमले में लगाते रहेंगे तो। फिर दोस्तों इसकी जो साफ सफाई है, जो नीचे ड्राई लीव्स हैं या फिर जो सूखी पत्तियाँ हैं, इन्हें आपको समय से हटाते रहना है, क्योंकि फिर जब ये सूखी पत्तियाँ मिट्टी के कांटेक्ट में आती हैं और उसमें पानी पड़ता है तो ये सड़ती हैं और फिर वहाँ से धीरे-धीरे फंगस बनना स्टार्ट होता है। तो इनसे आपको पौधे को बचाते रहना है, थोड़ी केयर आपको इस प्रकार से करनी होगी कि आपका पौधा फंगस ना लगे और हेल्दी बना रहे। फिर दोस्तों अब नेक्स्ट स्टेप पे आते हैं। जब पौधे को हमने अच्छे से साफ कर लिया, इसकी साफ सफाई कर ली है, तो मैं आपको दिखाऊं इसकी स्टेम देखिए इस प्रकार से यहाँ पे फंगस बनता है, पनपता है, तो स्टेम धीरे-धीरे खराब होती है। इससे बचाने के लिए पौधों को जो सबसे अच्छा उपाय है, दो तरीके से आप इसको बचा सकते हैं, इसको प्रिवेंट कर सकते हैं। पहला, फंगिसाइड पाउडर में पानी का घोल बना के उसकी किसी कपड़े से इसकी स्टेम को आप रैप करें, इसको पोंछ दें, या फिर आप फंगिसाइड पाउडर का घोल स्प्रे करें पूरे पौधे पे या पत्तियों पे भी और साथ में पूरे पौधे पे। इससे पत्तियों में जो फंगस है या फिर जो बीमारी है वो नहीं आएगी, साथ में जो इसकी स्टेम है यहाँ पे जो फंगस लगता है वो बिल्कुल भी नहीं लगेगा। और स्पाइडर माइट्स जो है उनके लिए आप इसमें हल्दी या नीम खल ऊपर से डालते रहें, जिससे कि वो इसमें फंगस पैदा ना कर पाए। तो ये फंगस से बचाने के लिए बहुत ही कारगर है, जरूर करें 15 से 20 दिन में एक बार इस areca palm के साथ।
अब बात करते हैं दोस्तों हम दो चीजों को अब हम लास्ट में बात करेंगे कि हमें मिट्टी में क्या देना है जिससे पौधा काफी अच्छे से ग्रीन हो और घना हो, और साथ में हमें पत्तियों को चमकदार कैसे बनाना है। तो इसके लिए मैं दो चीजें आपको बताता हूं। ये देखिए दोस्तों, मिट्टी की हमें करनी है अच्छे से गुड़ाई और उसके बाद हमें देना है इसमें ये है सेंधा नमक, जो हम घरों में यूज करते हैं खाने के लिए। थोड़ा सा इस जो इसमें और साल्टी सॉइल है वो इस पौधे को पसंद है तो हमें देना है, पर ये ध्यान रखना है कि हमें इसकी मात्रा ज़्यादा नहीं करनी है। एक गमले में जो कि हम 10 से 12 इंच के गमले में अगर हमने areca palm लगा रखा है तो 5 से 7 ग्राम हम एक गमले में इस नमक को, सेंधा नमक को दे देंगे चारों तरफ इस प्रकार से। और इसके साथ में एक चीज और हमें जो देनी है वो आप चाहें तो हल्दी दे सकते हैं, हल्दी पाउडर या फिर कोई भी फंगिसाइड पाउडर साथ में जरूर दें, जिससे कि किसी भी प्रकार की कोई फंगस मिट्टी में पैदा ना हो। इसके बाद हमें कर देनी है इसमें वाटरिंग, और ये चीज हमें करनी है दो महीने में एक बार, इससे ज्यादा मात्रा में हमें इसमें नहीं करनी है। आप देखेंगे आपके पौधों में इसका बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा और बहुत ही अच्छे से ग्रीन होगा आपका पौधा, काफी घना होगा। अब पत्तियों को ग्रीन कैसे बनाना है, चमकदार कैसे बनाना है। अब दोस्तों पत्तियों को ग्रीन और चमकदार बनाने के लिए हम ले लेंगे करीब एक लीटर पानी और उसमें इस प्रकार से हम ये जो आपको दिख रहा है ये है एप्सम सॉल्ट, इसको हम इस एक लीटर पानी में करीब 10 ग्राम एप्सम सॉल्ट डालकर अच्छे से घोल लेंगे। और घोलने के बाद इसे हमें करना है पूरे पौधे पे, पत्तियों पे आगे और पीछे हर तरफ से स्प्रे करना है। अब इसे दोस्तों हम अपने पूरे पौधे पे अच्छे से स्प्रे कर देंगे। इससे क्या होता है कि जो एप्सम सॉल्ट होता है वो इनकी पत्तियों को डायरेक्ट जो इसमें छिद्र होते हैं उन्हें खोल देता है और जो ये पौधे जो बनाते हैं भोजन अपना पत्तियों की मदद से वो काफी अच्छे से बना पाते हैं। तो इससे जो इनमें प्रॉब्लम होती है वो सॉल्व हो जाती है और आपको देखने को मिलेगा 15 से 20 दिन में बहुत ही अच्छी चमकदार पत्तियां आपको इसमें देखने को मिलने लगेंगी। तो इसमें हमें आगे और पीछे पूरी तरह से पत्तियों को धुल देना है, साफ कर लेना अच्छे से। आप चाहें तो इसको किसी कपड़े में भिगा के इसको अच्छे से कपड़े से भी पोंछ सकते हैं, पर मैं यही तरीका अपनाता हूं और आप देख सकते हैं मेरा पौधा कितना हेल्दी और हरा भरा है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।